तो अब मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप जो है फ़ाइल को रिकवर कर सकते हैं अपने SD Card से या फिर अपने Hard Drive से। तो यहाँ पर मेरा एक SD Card है और इसके अंदर कुछ फाइल्स मैंने रखी हुई हैं और यहाँ पर सारे तरह के लगभग मैंने फ़ाइल सबको जो है रखा हुआ है और मैं आपको रिकवर करके दिखाऊंगा। यहाँ पर है डॉट जे पी जी फाइल, ये पी एन जी फाइल है, ये भी पी एन जी फाइल है और ये भी पी एन जी फाइल है और ये भी पी एन जी फाइल है। और यहाँ पर है डॉट एम पी थ्री, ये डॉट एम फोर ए जो कि ऑडियो का फाइल है और डॉट एम फोर ए ये भी ऑडियो का फाइल है। इसके बाद यहाँ पर है हमारा, पहले मैं इसे काट लेता हूँ। यहाँ पर है हमारा डॉट एम के बी फाइल, ये भी एम के बी फाइल जो कि वीडियो का फॉर्मेट है और ये है डॉट एम पी फोर जो कि वीडियो का फॉर्मेट है, ठीक है। ब्लेम एनिमेशन है और यहाँ पर टेक्स्ट फाइल है, ये भी टेक्स्ट फाइल है और ये भी हमारा टेक्स्ट फाइल है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर मैंने कुछ zip फाइल सबको भी रखा हुआ है, आप देख सकते हैं डॉट zip है और यहाँ पर डॉट रार है जो कि उसी का कैटेगरी में आता है। और इसके बाद यहाँ पर और एक ठो zip फाइल है, इसका नाम है हार्डवेयर इन्फो, ठीक है। तो मैं सब आपको इसे खोल करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर ये हमने किया क्लिक और इसके अंदर ये देखिए पूरा वैलिड फाइल है, डॉट zip फाइल है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर मैंने कुछ प्रोग्राम फाइल्स विंडोज़ के ई एक्स ई वो सबको भी रखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने डॉक्स फाइल सबको भी रखा हुआ है, विंडोज़ का जो फाइल होता है, ठीक है। यहाँ एस बी एम सर्विसेज और टेस्ट फाइल है, ठीक है। अब हम यहाँ बैक करते हैं और इस पर राइट क्लिक करते हैं। इसके बाद हम इसे फॉर्मेट कर देते हैं ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ कि कैसे रिकवर कर सकते हैं। इस पर ओके कर देते हैं और ये जो है फॉर्मेट करना स्टार्ट कर देगी, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर कुछ भी नहीं है, सब खाली है। तो अब हम बैक करते हैं और अब चलते हैं मेन पार्ट की तरफ। तो यहाँ पर हम मैं खोज लेता हूँ एक प्रोग्राम जिसका नाम है Disk Drill, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे नहीं मिल रहा है तो उससे बढ़िया मैं सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ Disk Drill और ये रहा। अब इसे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर में ओपन करना है और यहाँ पर आपको पूछेगा और यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है। और इसके बाद यहाँ पर टास्क बार में आप देख सकते हैं वो फाइल ब्लिंक कर रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पर आ गया। यहाँ पर एक अपडेट है, इसे मैं रिमाइंड मी लेटर कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर मेरा एस एस डी है, यहाँ पर मेरा यू एस बी ड्राइव है जिसका मैं आपको रिकवर करके दिखाने वाला हूँ। इसके बाद मेरा Hard Drive है और यहाँ पर एस डी एक्स सी कार्ड है मेरा, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये दोनों यू एस बी है और नीचे वाला जो है साटा ड्राइव है जो कि मेरा Hard Drive है। इसके अंदर मैं सारे के आपको जो मैं पार्टीशन आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। अब हम रिकवर करेंगे यू एस बी ड्राइव, ठीक है। इस पर आपको इनेबल डेटा प्रोटेक्शन कर देना है, ये बहुत मैंडेटरी है दोस्तों, अगर आप नहीं करोगे तो फिर और कुछ भी हो सकता है या फिर रिकवर नहीं हो सकता। इसके बाद सर्च लॉस्ट डाटा पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर आपका स्कैनिंग जो है स्टार्ट हो जाएगा।
और यहाँ पर स्कैनिंग हो रहा है। यहाँ पर मैं वीडियो दोस्तों मैं फास्ट फॉरवर्ड करके बना रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं पूरा प्रोसेस को दिखाऊंगा तो एक्चुअली आपका एक घंटा आसपास कुछ लग जाता है, ठीक है। तो मैं इस वीडियो को कम से कम छोटा करके आपको दिखाना चाह रहा हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोटोज़ वाले सेक्शन में जो है फाइल्स आ गए हैं, कुछ पंद्रह फाइल्स इसने खोज लिए हैं, सेवेंटी सेवन एम बी के हैं, ठीक है। तो इसे होने देते हैं। और यहाँ नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर भी हो रहा है, आ, यहाँ पर टाइम दिया हुआ है कितने मिनट यहाँ पर बाकी हैं और कितने मिनट हो रहे हैं। यहाँ पर मैंने फ़ोटोज़ पर क्लिक किया, पिक्चर्स पर, और उसके अंदर जो है वीडियो फाइल सब, और यहाँ पर कुछ फाइल सब हैं जो कि इसने खोज करके निकाले हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं पिक्चर्स के अंदर इसने एक्सटेंशंस के नाम से ही जो इसने फोल्डर सब जो बना लिए हैं। इसके बाद यहाँ पिक्चर्स वाले सेक्शन में जाएंगे और इसके बाद सॉरी यहाँ पर गलती से कट गया, तो हम इसे दोबारा करते हैं सर्च फॉर लॉस्ट डेटा। यहाँ पर हम राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये फिर से स्टार्ट हो जाएगा। तो फिर से मैंने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर ऑल फाइल्स पर हम गए और यहाँ पर मैंने बैक किया, फिर मैं हम यहाँ पर गए। अब यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो फाइल भी इसने जो है खोज करके जो है निकाल लिया है, ठीक है। और अभी मैंने सारे सेक्शंस दिए हुए हैं तो सारे सेक्शंस में आ जाने चाहिए फाइल्स, क्योंकि मैंने सारे तरह के फाइल्स को जो है डिलीट किया था। मैंने पिक्चर्स पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर पिक्चर्स, इसके बाद डॉट जे पी जी इसके एक्सटेंशन में। अब राइट साइड में देख सकते हैं थंबनेल में कि यहाँ पर जो है सारे फ़ोटो जो है परफेक्टली वर्किंग कंडीशन में है और यहाँ पर जो है कोई भी फाइल जो है डिफ्रैग नहीं हुआ है, सॉरी I mean frag नहीं हुआ है, फ्रेगमेंटेशन नहीं हुआ है। तो यहाँ पर बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर व्यू और फिल्टर में जाकर के आप कोई भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप शो स्कैन रिजल्ट पर क्लिक करिएगा तो ये आपको एक्सप्लोरर में लेके जाएगा। यहाँ पर एक लेबल करके नाम रहेगा और उसके एक्सटेंशन के फोल्डर से ही आपको जो है फोल्डर बना करके देगा, उसके अंदर आपका जो है फाइल सब रहेगी, ठीक है। यहाँ पर मेरे सारे जेपीजी फाइल सब हैं। इसके बाद यहाँ पर ऑल फाइल्स पर क्लिक करके जब आप शो स्कैन रिजल्ट पर क्लिक करिएगा तो यहाँ पर आपको सारे के सारे फाइल्स दिखाएगा, ठीक है। और यहाँ पर इस यहाँ पर दिखा रहा है रिकंस्ट्रक्टेड और यहाँ पर कुछ फाइल्स हैं, ठीक है, M K V file, video file है। तो इस तरह करके जो है ये सर्च करता है और तब तक जब तक ये कंप्लीट ना कर लेता हो तब तक हम वेट करते हैं। और ये हो रहा है तो इसे होने देते हैं, ठीक है। हम बैक करते हैं और यहाँ पर इसने इतने सारे फाइल्स जो है खोज लिए हैं, इतना टाइम हुआ है और इतना टाइम बाकी है और यहाँ पर दो ठो सेक्शन बाकी हैं कंप्लीट होने में, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ वक्त इसे होने देते हैं। यहाँ पर इसने अब सारे के सारे सेक्शंस के जो है फाइल्स को रिकवर कर लिया है, पिक्चर्स, videos, audios और documents प्लस आर्काइव्स फाइल, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फास्ट फॉरवर्ड करके दोस्तों वीडियो बना रहा हूँ, तो ये जो है जल्दी ही हो जाना चाहिए। तो तब तक के लिए हम वेट कर लेते हैं। तो याद रहे दोस्तों कि जितना बड़ा आपका फ़ाइल रहेगा, आप आई I mean mean, जितना बड़ा आपका ड्राइव रहेगा, जितना आपका जो है फ़ाइल सब डिलीट हुआ है उसको रिकवर करने में उतना ही देर लगेगा दोस्तों। तो कुछ समय होने देते हैं से और ये बस हो ही गया है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, इतने फाइल्स इसने रिकवर कर लिए और यहाँ पर देर यहाँ पर कुछ बोल रहा है कि यहाँ पर कोई चांस है कि और भी फाइल्स हो सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको रिकवर ऑल डेटा पर रिकवर ऑल पर क्लिक करके जो है आपको वहाँ पर डेस्टिनेशन सेलेक्ट करना है। मैं पहले ही जा कर के एक्सप्लोरर में जा कर के एक फ़ोल्डर बना देता हूँ, ठीक है, यहाँ बैकअप ड्राइव के अंदर। और यहाँ पर हम एक न्यू फोल्डर बनाएंगे यूएसबी रिकवर्ड फाइल्स पर आ, के नाम से। तो यहाँ पर मैं फ़ोल्डर बना देता हूँ यूएसबी रिकवर्ड फाइल्स, ठीक है। इस फोल्डर में हम जो है आ, रिकवर करेंगे। और याद रहें दोस्तों कि जिससे आपने जो है फाइल्स को खोज करके निकाला है, आई मीन जिस ड्राइव से आपने जो डिलीट किया था उसे आपको सेलेक्ट नहीं करना है, ठीक है। आपका लोकेशन दूसरा होना चाहिए अदर देन that. तो यहाँ पर हमने बैकअप ड्राइव को जो है सेलेक्ट किया था, इसके अंदर था हम लोग का यूएसबी रिकवर्ड फाइल्स, ठीक है। ये रहा फोल्डर दोस्तों, इस पर हम क्लिक कर देंगे, इस पर ओके कर देंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर फिर ओके कर देंगे और यहाँ पर जो है हम लोग का रिकवरी प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर कुछ सेकंड्स होने देते हैं, इतना स्पीड में आपका जो है रिकवर नहीं होगा। तो ये मैंने फास्ट फॉरवर्ड किया हुआ है, जैसे कि मैं आपको बता बता रहा हूँ शुरू से ही, ठीक है। तो इसे होने देते हैं कुछ सेकंड्स और यहाँ पर less than one minute remaining है, तो इसे होने देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डेटा रिकवरी कंप्लीट हो गया, thirty nine files three point thirty seven G B का जो है फाइल्स जो है रिकवर हो गया। यहाँ पर हम डिस्क लिस्ट पे चलते हैं और यहाँ पर जैसे कि मैं आपको बता रहा था पार्टीशन में जा कर के आपको यहाँ पर इनेबल डेटा प्रोटेक्शन करना पड़ता है। इसके बाद आप जो है सर्च फॉर लॉस्ट डेटा कर सकते हैं, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पर है हम लोग का यूएसबी ड्राइव, ठीक है। मैं आपको शुरू से जाकर आपको दिखा देता हूँ। तो ये मैं गया this PC में, बैकअप ड्राइव्स में, और इसके बाद यहाँ पर जो है हम लोग का यूएसबी रिकवर्ड फाइल्स, ठीक है। और यहाँ पर जो है दो फोल्डर हैं, इसके अंदर सारे फाइल्स हैं, ठीक है, उसी के एक्सटेंशंस के नाम से, ठीक है। और यहाँ पर जो है ये फाइल है, ठीक है। तो मैं ऐसा करता हूँ कि एक एक फ़ोल्डर बनाता हूँ, उसके अंदर जो है सारे फाइल्स को मैं कट पेस्ट कर देता हूँ। तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा, आपको भी समझने में आसानी होगा कितने फाइल्स थे कितने नहीं थे, ठीक है। यहाँ पर ऑल फाइल्स मैंने फोल्डर नाम दे दिया और अब मैं यहाँ से कट पेस्ट करके वहाँ पर डालता हूँ, ठीक है। तो इसे पहले मैं कर लेता हूँ, इसके बाद मैं आपको दिखाऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फास्ट फॉरवर्ड करके थोड़ा कर लेता हूँ। और जहाँ तक मुझे याद है दोस्तों, आ, कुछ कुछ फाइल्स जो हैं, जैसे कि वो बता रहा था कि there could be more files, ठीक है, मतलब और भी फाइल्स थे जो कि रिकवर नहीं हुए। तो आप समझ लीजिए कि ये जो Disk Drill जो 100% जो है आपका रिकवर नहीं करता है, ये आपका 90% जो फाइल्स है वो रिकवर कर देता है, ठीक है। तो बस यही एक चीज़ है जो कि आपको जान लेनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर बस मैं कट पेस्ट करके पूरा करने वाला हूँ। इन दोनों फाइल्स को मैं डिलीट कर देता हूँ सारे फोल्डर को। और यहाँ पर जो है हम लोग का सारा फाइल्स है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर डॉट एम के बी फाइल है, यहाँ पर भी डॉट एम के बी फाइल है, और यहाँ पर डॉट एम पी फोर फाइल है, ब्लेम था आपको जैसे याद होगा। और यहाँ पर ये डॉट पी एन जी फाइल है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों क्वालिटी एक ज़रा लूज़ नहीं हुई है, ठीक है। यहाँ पर डॉट जे पी जी फाइल है, सारे के सारे ओरिजिनल फाइल है। आप ऐसा मत सोचिए कि ये सब थंबनेल्स है, थंबनेल्स बिल्कुल भी नहीं है, ओरिजिनल फाइल है। यहाँ पर सैमसंग यूएसबी ड्राइवर था जिससे कि आपको याद होगा। और मैं आपको सब सारे फाइल्स जो है एक एक करके प्ले करके दिखा देता हूँ। और यहाँ पर जो है ये जैसे कि आप देख सकते हैं ये प्ले हो रहा है दोस्तों, और काफ़ी सही से काम कर रहा है।
I'll keep that in mind.
तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी सही से प्ले हो रहा है, ठीक है। और फिर मैं आपको दूसरा फाइल भी जो है प्ले करके दिखा देता हूँ। ये डॉट एम पी फोर फाइल था, ब्लेम वाला, ठीक है।
Are you here to help? But I believe in him.
आप जैसे कि देख सकते हैं ये भी फाइल जो है काफ़ी सही काम किया, ठीक है। और ये बिल्कुल भी करप्ट नहीं था, आई मीन डिफ्रैग नहीं था, सॉरी फ्रैग नहीं था। और यहाँ पर मैं फिर आपको डॉट एम की भी फाइल फिर से प्ले करके दिखा देता हूँ। जोकर वाला फाइल था, ठीक है, जैसे कि आपको याद होगा। तो यहाँ पर ये मैंने किया, आप देख सकते हैं ये जोकर वाला फाइल था, ठीक है। और ये, और यहाँ पर मैं चेक कर लेता हूँ मेरा रिकॉर्डिंग हो रहा है कि नहीं, ऑफकोर्स हो रहा है, ठीक है। और फिर मैं आपको फिर दूसरा फाइल सबको ओपन करके दिखाता हूँ, डॉट पी डी एफ फाइल, ठीक है। यहाँ पर मुझे दोस्तों डॉट टी एक्स टी फाइल सब जो है नज़र नहीं आ रहा है, डॉट टी एक्स टी फाइल और विंडोज़ के ई एक्स सी फाइल्स नहीं नज़र आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर मेरा केमिस्ट्री का फाइल था दोस्तों, पी डी एफ फाइल, ये फाइल भी यहाँ पर सारे के सारे फाइल काम कर रहे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये भी पी डी एफ फाइल है और यहाँ पर इसे भी मैं आपको प्ले ओपन करके दिखा देता हूँ। ये भी फिजिक्स का फाइल है दोस्तों ये, ठीक है। और मैं आपको सारे इमेज भी ओपन करके दिखा देता हूँ, सारे के सारे ओरिजिनल क्वालिटी हैं, कोई भी थंबनेल नहीं है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे के सारे जो हैं ओरिजिनल फाइल है, ठीक है। और यहाँ पर dot M four A file ऐसे भी मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चल रहा है, इसका मतलब ये सही काम कर रहा है। फिर मैं आपको इसे भी प्ले करके दिखा देता हूँ और फिर मैं आपको इसे भी प्ले करके दिखा देता हूँ और फिर मैं आपको इसे भी प्ले करके दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों मेरे ख्याल से डॉट एम पी थ्री फाइल नहीं है, वो रिकवर नहीं हुई। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टेस्ट फाइल था दोस्तों, डॉक्स फाइल में disk drill टेस्ट फाइल और एस बी एम सर्विसेज का भी फाइल था दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एस बी एम सर्विसेज का यहाँ पर जो फाइल है, ठीक है। और यहाँ पर सैमसंग यू एस बी ड्राइव, इसे हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, इसके अंदर जो फाइल है इसे हम चेक करते हैं क्या वो काम कर रहा है सही से या फिर नहीं। तो यहाँ पर मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो फाइल है ये बिल्कुल काम कर रहा है, लेकिन आपको नहीं दिख रहा है, सॉरी, क्योंकि जो है स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन है। देखिए आप, जैसे कि मैं यहाँ पर कर्सर को जो है होवर कर रहा हूँ, इसका मतलब यहाँ पर जो है फाइल नहीं दिखा, I mean sorry I mean record नहीं हुआ, क्योंकि वो एडमिनिस्ट्रेटिव प्रिविलेज में है, ठीक है। तो इस तरह करके जो है आप अपने फाइल्स को जो है रिकवर कर सकते हैं, ठीक है। और चाहे आपका कोई भी यूएसबी ड्राइव हो या फिर आपका Hard Drive या एसएसडी ही क्यों ना हो। तो यही था दोस्तों किस तरह आप जो है फाइल्स को रिकवर कर सकते हैं।